सूर्य को जल अर्पित करते समय जल में डाल दें ये चीज, चुंबक की तरह खींचा आएगा पैसा। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, हिंदू धर्म में सूर्य देवता को जल चढ़ाने की परंपरा सदियों से चली आ रही है। मान्यता है कि अगर दिन की शुरुआत भगवान सूर्य देव को जल चढ़ाने से की जाए तो पूरे दिन अच्छे परिणामों की प्राप्ति होती है। हालांकि भगवान सूर्य देव की विशेष कृपा पाने के लिए रविवार का दिन सबसे शुभ माना जाता है, क्योंकि रविवार का दिन भगवान सूर्य देव को समर्पित होता है। रविवार के दिन सूर्य देवता की विधिपूर्वक पूजा अर्चना करने से जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। ज्योतिष शास्त्र में भी भगवान सूर्यदेव को विशेष स्थान प्राप्त है। उन्हें आत्मा का कारक माना जाता है। भगवान सूर्यदेव को सभी ग्रहों का अधिपति माना जाता है। इसके अलावा सिंह राशि का स्वामित्व भी सूर्यदेव को ही प्राप्त है। सिंह राशि के लोगों पर भगवान सूर्य देव की हमेशा कृपा बनी रहती है। मान्यता है कि जिन जातकों पर भगवान सूर्य देव की कृपा होती है, उनके जीवन में तरक्की के योग बनने लगते हैं और रुके हुए कार्यों को भी गति मिलती है। कहते हैं कि जिन लोगों की कुंडली में सूर्य की स्थिति कमजोर होती है, उन्हें रोजाना सुबह भगवान सूर्य देव को जल देना चाहिए। इससे जातक की कुंडली में सूर्य की स्थिति मजबूत होती है। इसके अलावा दोस्तों, सूर्य देव को जल अर्पित करते समय जल में कुछ विशेष चीजें डालने का भी धार्मिक महत्व होता है। यह पदार्थ सूर्य देव की कृपा प्राप्त करने और पूजा को अधिक प्रभावशाली बनाने में सहायक माने जाते हैं। जल में कुछ विशेष चीजें डालने से पूजा में शुद्धता और ऊर्जा का संचार होता है। साथ ही आपको सूर्य देव की असीम कृपा प्राप्त होती है, जिससे आपके रुके हुए कार्य बिना किसी अड़चन के पूर्ण हो जाते हैं और आपको हर एक कार्य में सफलता हासिल होती है। इसके अलावा आपके घर से नकारात्मक ऊर्जा का दुष्प्रभाव भी दूर हो जाता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, जिससे घर में सुख समृद्धि आती है और सुख शांति का माहौल बना रहता है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताऊंगा कि सूर्य देवता को जल चढ़ाते समय जल में ऐसी कौन सी चीज डालनी चाहिए जिससे सूर्य देव की असीम कृपा प्राप्त हो। इसके अलावा जल में कौन सी चीज भूल कर भी नहीं डालनी चाहिए जिससे सूर्य भगवान नाराज हो जाते हैं।
इस वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर और आपके परिवार पर सदैव बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय लक्ष्मी माता लिखकर अपनी हाजिरी ज़रूर लगाएं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि सूर्य देव को जल अर्पित करते समय जल में क्या डालना चाहिए जिससे सुख संपत्ति और धन ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। नंबर एक, तिल। दोस्तों, काले तिल को हिंदू धर्म में बेहद ही पवित्र माना गया है। इसके अलावा काले तिल का प्रयोग पूजा पाठ में भी किया जाता है। अगर आप सूर्य देव को जल देते समय जल में काले तिल डालते हैं तो आपको सूर्य देव की असीम कृपा प्राप्त होती है, जिससे पापों का नाश होता है और पितृदोष का शमन होता है। साथ ही जीवन में शुभ फलों की प्राप्ति होती है। नंबर दो, चावल। दोस्तों, चावल का उपयोग सूर्य देव को जल अर्पित करते समय करना बहुत शुभ माना जाता है। आपको बता दें कि चावल को शुद्धता और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। जल में चावल डालकर सूर्य देवता को जल देने से सूर्य देव का आशीर्वाद प्राप्त होता है और व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि और सुख शांति आती है। नंबर तीन, कुमकुम या रोली। दोस्तों, कुमकुम का उपयोग शुभता के लिए किया जाता है। कुमकुम रोली को मंगलकारी माना जाता है और इसे जल में मिलाकर सूर्य देव को जल देने से घर से नकारात्मक ऊर्जा का दुष्प्रभाव दूर हो जाता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, जिससे घर में सुख समृद्धि आती है और धन में वृद्धि होती है। नंबर चार, तुलसी के पत्ते। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि तुलसी को कितना पवित्र और शुद्ध माना जाता है। ऐसे में सूर्य देव को जल अर्पित करते समय जल में तुलसी के कुछ पत्ते डालने से पूजा का महत्व और भी ज्यादा बढ़ जाता है। इसके अलावा दोस्तों, भगवान श्री हरि विष्णु जी को तुलसी अति प्रिय है। माना जाता है कि भगवान श्री हरि विष्णु जी को लगाए जाने वाला भोग तब तक अधूरा माना जाता है जब तक उसमें विष्णु प्रिय तुलसी शामिल न हो। साथ ही दोस्तों, तुलसी के पत्तों से मानसिक शांति और आध्यात्मिक उन्नति प्राप्त होती है।
इसके अलावा तुलसी सूर्य देव के आशीर्वाद को आकर्षित करने में मदद करती है। नंबर पाँच, लाल चंदन। दोस्तों, जल में लाल चंदन डालने से सूर्य देव की पूजा और भी ज्यादा प्रभावी होती है, क्योंकि लाल चंदन मानसिक शांति और नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने में मदद करता है। साथ ही यह पूजा को शुद्ध और दिव्य बना देता है। ऐसे में अगर आप जल में लाल चंदन मिलाकर सूर्य देवता को जल अर्पित करते हैं तो आपको जीवन में शुभ परिणाम देखने को मिलते हैं। आपके रुके हुए कार्य बिना किसी अड़चन के पूर्ण हो जाते हैं और आपको हर एक कार्य में सफलता हासिल होती है। नंबर छह, गुड़। दोस्तों, गुड़ सूर्य देव को जल अर्पित करते समय डालना शुभ माना जाता है। गुड़ को दान और पुण्य का प्रतीक माना जाता है। ऐसे में जल में गुड़ मिलाकर सूर्य देवता को अर्पित करने से सूर्य देव के आशीर्वाद से व्यक्ति का जीवन मधुर और खुशहाल बनता है। नंबर सात, फूल। दोस्तों, पूजा में फूल अर्पित करना भगवान के प्रति श्रद्धा का प्रतीक होता है। ऐसे में सूर्य देवता को अर्पित किए जाने वाले जल में कुछ ताज़े फूल डालने से सूर्य देव की पूजा में सौम्यता और शुद्धता आती है। खासकर सूरजमुखी और गुलाब के फूल सूर्य देव के लिए विशेष रूप से प्रिय माने जाते हैं। नंबर आठ, गंगा जल। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि गंगाजल को कितना शुद्ध और पवित्र माना जाता है। ऐसे में जल में थोड़ा गंगा जल मिलाकर सूर्य देवता को अर्पित करना अत्यंत शुभ माना जाता है। गंगा जल की पवित्रता और शुद्धता के कारण इसे किसी भी पूजा में शामिल करने से वह पूजा और भी प्रभावशाली हो जाती है, जिससे साधक को सुख, संपत्ति और धन ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। उसे जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है। इसके अलावा सूर्य देव को जल अर्पित करने से पहले विशेष रूप से शनिवार या अन्य कोई व्रत दिवस पर गुड़ और चने का भोग सूर्य देव को अर्पित करना बहुत शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, यह थी वह चीजें जिनका इस्तेमाल भगवान सूर्य को अर्पित करने वाले जल में किया जाता है। आइए अब जानते हैं सूर्य देव को जल अर्पित करने की विधि के बारे में। प्रातः जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। फिर मन को शांत रखते हुए सूर्य देव का ध्यान करें।
इसके बाद तांबे के लोटे में स्वच्छ जल भरें, फिर उसमें लाल चंदन, अक्षत, कुमकुम, गुड़, तिल और गंगा जल मिलाएं। सूर्य देव को जल अर्पित करते समय सूर्य देव के मंत्र का जाप करें। सबसे सामान्य मंत्र है ओम सूर्याय नमः। इसके अलावा आप ओम घृणी सूर्याय नमः मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। सूर्य देवता को जल अर्पित करते समय पूर्व दिशा की ओर मुख करके खड़े हों। फिर धीरे धीरे लोटे से जल अर्पित करें ताकि वह सूर्य की किरणों से होकर धरती पर गिरे। इस समय सूर्य को निहारें और अपनी मनोकामना व्यक्त करें। लेकिन आपको सूर्य देव को जल अर्पित करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहले सूर्य को जल अर्पित करने का सर्वोत्तम समय सूर्योदय का होता है। इस प्रक्रिया के दौरान खाली पेट रहना अधिक लाभकारी होता है। जल अर्पण के बाद कुछ क्षण ध्यान लगाएं और सकारात्मक ऊर्जा को अनुभव करें। तो दोस्तों, यह थी सूर्य देव को जल अर्पित करने की विधि। चलिए अब जानते हैं कि सूर्य देव को जल अर्पित करते समय जल में क्या नहीं डालना चाहिए। नंबर एक, मृत और सूखे फूल। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि सूखे फूलों का उपयोग पूजा में भूलकर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये शुद्धता के खिलाफ माने जाते हैं। आपको हमेशा सूर्य देव को अर्पित करने वाले जल में ताज़े फूलों का इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर दो, तेल या चिपचिपे पदार्थ। दोस्तों, तेल को जल में मिलाना अशुभ माना जाता है। तेल का उपयोग पूजा में दीपक जलाने के लिए किया जाता है, लेकिन इसे सूर्य देव को अर्पित करने वाले जल में डालना वर्जित माना जाता है। यह प्रक्रिया शुद्धता के नियमों के खिलाफ मानी जाती है। ऐसा करने से आपको शुभ परिणाम की जगह अशुभ परिणाम देखने को मिलते हैं। आपके बने बने काम भी बिगड़ जाते हैं। नंबर तीन, दूध। दोस्तों, आपको बता दें कि दूध का उपयोग पूजा में करना पवित्र माना गया है, लेकिन इसे सूर्य देव को जल अर्पित करते समय नहीं मिलाया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य देव को केवल स्वच्छ पानी ही अर्पित किया जाना चाहिए। दूध का उपयोग चंद्रमा या शिव की पूजा में अधिक उपयुक्त होता है। नंबर चार, नमक। दोस्तों, जल में नमक मिलाने से पूजा की शुद्धता भंग होती है।
नमक को अशुद्धता का प्रतीक माना गया है और इसे किसी भी प्रकार की धार्मिक पूजा सामग्री में शामिल नहीं किया जाना चाहिए। ऐसे में आपको सूर्य देव को अर्पित करने वाले जल में भूलकर भी नमक नहीं मिलाना चाहिए, नहीं तो आपको इसके अशुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। नंबर पाँच, मांस या मछली का स्पर्श। दोस्तों, सूर्य देव को जल अर्पित करते समय यह सुनिश्चित करना चाहिए कि जल शुद्ध हो और उसमें किसी प्रकार का मांसाहारी पदार्थ का स्पर्श न हुआ हो। यह पूजा की पवित्रता को भंग करता है। नंबर छः, प्लास्टिक का लोटा। दोस्तों, सूर्य देव को जल अर्पित करने के लिए तांबे के लोटे का प्रयोग करना सबसे शुभ माना गया है। ऐसे में आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि सूर्य देव को जल अर्पित करते समय प्लास्टिक के लोटे का उपयोग न करें, क्योंकि यह पर्यावरण और पूजा की दृष्टि से अनुपयुक्त है। नंबर सात, काले रंग की सामग्री। दोस्तों, शास्त्रों में काले रंग को बेहद ही अशुभ माना जाता है। ऐसे में सूर्य देव की पूजा में काले रंग का उपयोग निषिद्ध है। यह रंग शनि देव से जुड़ा हुआ है और काले रंग की सामग्री को सूर्य देव को अर्पित करना अशुभ माना जाता है। तो दोस्तों, ये थी वे चीज़ें जिनका इस्तेमाल भूलकर भी सूर्य देव को अर्पित किए जाने वाले जल में नहीं करना चाहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila Baba Official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।